नमस्कार आपका हमारी चैनल ब्राइट स्पॉट पर स्वागत है आज हम इस तरह की देखिए ये बेबी बूटी बनाएंगे इस तरह की इसके लिए हम ये दस नंबर की सलाईया लिए हैं और इसमें हम दो सलाईयों में एक साथ और एक उन से एक हरी उन से हम 40 फंदे हैं दो सलाईयों पर एंच चालिस फंदे डालके डालेंगे marginal pr vnd हमने इसमें डालनी है double sli में आप एक इसको धीमय से इसमें से निकाल देंगे इसमेंसे हम एक sli में निकाल लेनी है इस तरह से हम निकाल दि हम सबसे पहले हम नीचे का as इसके लिए हम डीजें का यहाफ सोल बनाएं इसके लिए कि सरी लिए 23 स्थ 12 से राफ måste सभी फंदे हमें सीधे सीधे बुनने है इधर से भी और उधर से भी 2 स讲या हम को सीधी सीधी बुन करके तैयार करनी है इस तरह से 2 स सुलबन से बुन लेते यह एक उतार लिया हमने एक फंदा हमको सीधा बुनना है एक फंदा हम यहाँ पर बढ़ाएंगे तो आप जैसे बढ़ाना चाहें हम यह ऐसे करके जैसे हम जाली बनाते हैं उस तरह से उनको आंगे करेंगे और इस तरह से हम फंदा को बढ़ाएंगे और अब हम बोलेंगे सत्रा फंदे, अब हमको सत्रा फंदे सीधे सीधे बुनने हैं, दो, तेन, चार, सत्रा फंदे हमने सीधे बुन लिए, अब इसके बाद हमको एक फंदा बढ़ाना है, तो हम उन आंगे कर लेंगे, और इस तरह से बढ़ाएंगे, और दो फंदे अब हमक करनी है इस तरह से हमारा एक फंदा बढ़ जाएगा और अब हमको 17 फंदे सीधे बुलने हैं एक दो तीन चार के 17 फंदे हमें सीधे बुलने हैं अब हमें यहां पर एक बढ़ाना था उनको आंगे कर लेंगे और दो फंदे हमें सीधे बुलने हैं यह देखें हमनें दो फंद सीधे बुण लिए और उल्टी सलाई हमको पूरी सीधी बु shipment है यह को सीधा बूनना है यह देखिए और इस चो में फंदा बढ़ाया था उसको इस तरह से नहीं लेंगे इस तरह सीलेंगे तो जाली बन जाएगी इस तरह से हमको नहीं लेना इसको हमें पीछे से लेना है यहां से हम यहां से लेंगे यह पीछे से लेंगे यह पीछे से लेंगे इस तरह से यह देखे इस तरह से हमको यह वाला फंदा लेना है और यह हम सब फंदे सीधे बुनेंगे यह सब पूरी सलाई हमको सीधा बुन करके त्यार करेंगे उल्टी सलाई हमने कम्प्लीट कर ली सीधी सीधी बुन कर अब हम पांचमी सलाई पर आ गए पांचमी सलाई पर एक फंदा हमको उतारना है यह फंदा हमने उतार लिया और दो फंदे हमको इसमें सीधे सीधे बुने एक और दो दो फंदे हमने सीधे बुने और एक बढ़ाना है तो उनको हम आंगे कर लेंगे और अब हम 17 फंदे हमको सीधे सीधे बुने एक गिन करें हमको गिन लेंगे और गिनते हुए हमको 17 फंदे यहां पर सीधे सीधे बुनने हैं 17 फंदे हमने यहां सीधे सीधे बुन लिए अब एक फंदा हमको यहां बढ़ाना है तो हम उन आंगी कर लेंगे और यहां पर 2 फंदे पहले हमारे थे यहां पर सीधे अब हमें यहां पर बीच में 4 फंदे हमारे हो गए चार फंदे के बाद फिर हम एकबढ़ाएंगे और यहां 17 कंदें हम फिर बुने यए 17 पंदे हमने सीधे बुन लिये अब फिर हमको यहां पर एक फंदा बढ़ाना और यह 3 पंदे हमको सीधे बुन सीधे ही तरह साओ Omega और उल्टी सलाई पर ये बढ़ा हुआ जो फंदा है उसको एक बार और दिखा दें आपको कि किस तरह से हमको बुनना है पहला फंदा हमने उतार लिया एक और ये दो हुने और ये बढ़ा हुआ फंदा है इसको हुने यहां से यहां से लेना है इसको पीछे से यहां से लेंगे इस तरह से आंगे से नहीं लेना, इसको पीछे से लेना है, इस तरह ऐसे लेंगे, और ये फंदे सब हमें सीधे बुलने हैं, ये सलाई हमको पूरी सीधी बुलने हैं, देखें, 6 सलाई हमारी कम्प्लीट हो गई, अब हम 7th रो पे आ गए, 7th सलाई है हमारी, इस पे हमें एक फंदा ये बढ़ाएंगे हम, उसके बाद फिर हमें 17 फंदे सीधे सीधे बुलने हैं, देखें, 17 फंदे हमने ये सीधे बुलने हैं, अब हम एक फंदा बढ़ाएंगे, एक फंदा हमने ये बढ़ाया, और बीच के हमें ये 6 फंदे सीधे बुलने हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये 6 फंदे हमने सीधे बुने एक फिर हम बढ़ाएंगे और 17 फंदे हमको फिर सीधे बुनने एक दो 17 फंदे हमने यहां सीधे बुन लिए अब हमें फिर एक बढ़ाना है और यह 4 फंदे हमको सीधे बुनने है यह हमने सब सीधे बुन लिए और यह उल्टी सलाई हमको पूरी सीधे बुनने ह यह सलाई हमको पूरी सीधी बने है, फंदा उतार लेंगे, और सभी फंदे हमको सीधे बने है, अब हम यह हमने उल्टी सलाई सीधी सीधी कम्प्रीट कर ली, अब हम 9th रोपर आ गए, इसमें हमें पहला फंदा उतारना है, पहला फंदा हमने उतार लिया, और अब हम 4 फंदे सीधे बुने, एक हम बढ़ाएंगे और फिर 17 फंदे हमको 17 फंदे सीधे-सीधे बुनने है, 17 फंदे, 17 फंदे हमने सीधे बुन लिए, फिर हम यहाँ पर एक बढ़ाएंगे और बीच के 8 फंदे हमको सीधे-सीधे बुनने है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ के बाद एक हमको फंदा फिर बढ़ाना है और अब हमको 17 फंदे सीधे सीधे बूलने है 17 फंदे हमने 17 फंदे सीधे बूल लिए, एक फंदा हम यहां बढ़ाएंगे और यह सभी 5 फंदे हमारे हैं, यह हमको सभी सीधे बूलने है यह फंदे हमने सब सीधे बूलने लिए, अब हमारे यह फंदे बढ़कर 56 हो गए अब हमको फंदे नहीं बढ़ाने हैं, अब हम आगे उल्टी रो, उल्टी सलाई पर यदा से पूरी सलाई हम इसको सीधा बुनेंगे, एक फंदा उतारेंगे और इसको सीधा बुन करके कम्प्लीट करेंगे, उल्टी सलाई हमने पूरी सीधी बुन करके त्यार कर ली, अब हम 11th रो पर आ गई, इस सलाई को भी हमको पूरा सीधा बुन करके त्यार करना है, ये पहला पंदा उतार लेंगे और पूरी सलाई हम सीधी बुनेंगे ये पूरी सलाई हमको सीधी बुननी है, देखिए हमने 11th रो बन करके पूरी हमारी सीधी सीधी बुन के त्यार कर ली, अब हम 12th रो पर आ गए, ये पूरी रो हमको उल्टी उल्टी बुननी है, ये सभी फंदे हमको उल्टे बुननी है, पहला पंदा उतार लिया और सभी फं फंदे अल्टे बिनेंगे अभी तक हम सीधा बुन रहें थे अमको सीधा नहीं अब हमको उल्टा बुनना है इस रोख को इस दरह से पूरी रोव उल्टी बुनेंगे उल्टे- फंदे बुनेंगे 12th row हमारी बुनकर complete हो गई, हमने उल्टी उल्टी इसको बुना, अब हम 13th row पर आ गए, अब इस पे हमको color change करना है, यहाँ पर हम color लगा लेंगे, और इसको हमें पूरी सीधी सीधी बुननी है, यहाँ से पूरी सलाई हमको सभी पंदे हमने इसमें सीधे बुनने है, इस तरह हम आ गए 14th row पर, चौद्वी सलाई पर आ गए, इसमें हमें पूरी सलाई सीधी सीधी बुननी है, यह पहला पंद हम उतार लेंगे, और सभी पंदे हमको सीधे बुनने है, पूरी सलाई हमको सीधी बुन करके complete करनी है, अब हम आ गए 15th row पर, अब हम यहाँ पर color change करेंगे इस तरह से इस color से हमको बुनना है, और पूरी सलाई हमको सीधी सीधी बुननी है, यह पूरी सलाई हमको इस color से सीधी सीधी बुननी है, दिखिए, अब हम 16th row पर आ गए, अब हमें इसमें उल्टी सलाई पर, इसमें हमको 23 पंदे उल्टे बुनने है, पहला पंदा उतार ल और 23 फंदे हम उल्टे बनेंगे, 2, 3, 23 फंदे हमने उल्टे बने लिए, अब हमें यहाँ पर 10 फंदों के 5 फंदे बनाने हैं, और 2 का 1 करेंगे इस तरह से दिए, 2 फंदे हैं, 2 का हमने 1 किया, फिर इसी तरह से, फिर हम 2 का 1 करेंगे, इसी तरह से 10 फंदों के 5 बना लेंगे, 3 हो गए हमारे 4 और ये 5 फंदे और लास्ट में हमारे ये 23 फंदे बचे इन फंदों को हमें सबको उल्टा उल्टा बुन लेना है, ये सब पूरी सलाई हम उल्टी उल्टी बुनेंगे, अब हम 17 फ्रो पे आ गए, अब यहाँ पर हम फ अब हमको ये सलाई पूरी सीधी सीधी बुननी है, इस तरह से हम पूरी सलाई सीधी सीधी बुन लेंगे, 17 फ्रो हमारी बन करके तैयार हो गई, इसको हमने सीधा सीधा बुना और इल्टी 7 फंदों को सीधा सीधा ही भुनना ह। पहला पंड़ा उतार लेंगे और इस रोग को हम सीधा सीधा बुलेंगे सभी पंड़ें को सीधे सीधे बुलने है यह देखिए नाइंटिंग थ्रो पे आ गए हैं और अब हम कलर चेंज यहां पर करेंगे और यह सलाई हमको पुरी सीधी सीधी बुलनी है यह वाली कलर चेंज करके हमको सीधा सीधी बुलनी है इस तरह से हम पुरी सलाई सीधी सीधी बुलनेंगे अब हम 23 रोपे आगे दीसनी सलाई है हमारी इसमें हम 21 पंदे हमको उल्टे बुलने हैं 21 पंदे हम यहां पर पहला पंदा मुतार लेंगे और 21 पंदे हम उल्टे बुलनेंगे 21 पंदे हमने यह उल्टे बुलिए अब हमें दस पंदों के फिर पांच बनाने हैं तो दस पंदों के हम पांच बना लेंगे इस तरह से एक दो तीन चार पांच और यह आखिर के हमारी हे 20 पंदे बंचे हैं इनको सबको हम उल्टा उल्टा बुलन के त्यार करेंगे 21 पे आ गए अब मैं यहां पर कलर चेंज करना है और पूरी सलाई हमको सीधी बुननी है इस तरह से हम पूरी सलाई सीधी बुनेंगे अब इसमें हमारे 46 पंदे हो गए हैं इस तरह से पूरी सलाई हम सीधी बुन करके कंप्लेट करेंगे अब हम 22 पे आ गए 22 रोल पे इसको हमें पूरा सीधा सीधा बुनना है इस तरह से हम पूरा सीधा सीधा बुनेंगे सीधा बुन करके इसको कंप्लेट करेंगे अब हम अपनी 23 रो पर आगए और इसमें हमको color change करना है और पूरी सलाई हमको सीधी बुन करके त्यार करने हैं यह हम सीधा सीधा बुनेंगे इस तरह से हम पूरी सलाई सीधी सीधी बुन करके त्यार करेंगे यह देखिए हमारी यह सलाई complete कर लियो हमें अब हम उltty- wichtig प्यारा गए और यह 24thWAY है इसमें हम 18 फंदे उल्टे-उल्टे भूनेंगे हमको अठारा फंदे उल्टे-उल्टे बूने 18 फंदे हमने उल्टे उल्टे बूली है अब हमें 10 फंदों के 5 फंदे बनाने हैं तो इसी तरह से जैसे हमने और बनाए हैं एक दो तीन चार और ये पांच अब हमारे इधर 18 फंदे रह गए इनको हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे आप देखे 25 वोपर आ गए है 25 वोपर इसमें हमें कलर चेंज अब करना है और पूरी सलाई को सीधा ही बुनना है कलर चेंज करेंगे और पूरी सलाई हम सीधी बुनेंगे इस तरह से पूरी सलाई हम सीधी बुन करके कम्प्लेट करेंगे इसको हम 26 सलाई बुनेंगे और इसमें हमें सभी फंदे सीधे सीधे बुनने है, पहला फंदा हम उतार लेंगे और ये सभी फंदे हमें सीधे सीधे बुनने है हम 27 रो बुनेंगे और इसमें कलर चेंज करेंगे यहाँ पर हम और पूरी सलाई हमको सीधी सीधी बुननी है यह पूरी सीधी सलाई गुन करके complete करेंगे देखिए अब हम आगर 28 रो पर इसमें हमको 16 फंदे उल्टे उल्टे बुलने है एक, दो, तीम, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, और यह 16 16 फंदे के बाद अब हमें 10 के 5 फिर करने है, 10 फंदों के हमें 5 बनाने है तो 2 का 1 करेंगे, एक, दो, तीन, चार, और यह 5 आप हमारे इसमें बच गए हैं 15 फंदे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा यह 15 फंदे हम उल्टे उल्टे गुन लेंगे और अब हमें कोई फंदा नहीं घटाना है अब हमारे इसमें हो गए हैं 36 फंदे रह गए हैं अब हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे इसी तरह से उल्टी सलाई हम पूरी यह 15 फंदे उल्टे गुन करके कंप्लीट करेंगे 29 फंदे रोपय आ गए और यहां पर हम कलर चेंज करेंगे और पूरी सलाई को उनको सीधा सीधा बुनना है पूरी सलाई हम सीधी सीधी बुनेंगे और उल्टी सलाई हमको उल्टी सलाई सीधी सीधी बुननी है एहर से भी सीधा बुनेंगे और उल्टी सलाई को भी सीधा ही बुनेंगे अब हम 30 रोपे आगए इस सलाई को हमें पूरे पंदे सभी को सीधा सीधा बुनना है सभी पंदे हम सीधे सीधे बुनेंगे इस तरह से और हम थार्टी फर्स्ट आ गये अब हम यहां पे हों च्णिन करेंगे. और वूरी सलाई उमको सीध़ी सीधी बुनने की पूरी सलाई सिधा सिधा बुनेंगे और छ्छे रोब बना करकिसे इसी कलर से हमको सीधा सीधा आंगे से भी और पीछे से भी दोनों तरब से हमको 6 रो बना करके 6 सलाईया बना करके त्यार करनी है 3 रो बनाएंगे एक रो हमारी 2 सलाईयों से बनती है तो हम 6 सलाईया और 3 रो बना करके त्यार करेंगे फिर हम आपको दिखा रहा है कि हमें आगे किस तरह से बुनना है दीखे हमने 6 सलाईयां और 3 रो बना करके यह तयार कर लिए अब हम 37 रो पर आ गए इसमें हमको एक फंदा हमने उतारना है और यहां पे हम यह डोरी डालने के लिए जाली बनाएंगे इसके लिए इसके हमें दो का एक किया उनको आंगे करेंगे फिर हमें दो का एक करना है इस तरह से इस तरह से हम दो का एक करते जाएंगे उनको आंगे करेंगे और फिर यह दो का एक करेंगे इस तरह से हमको पूरी सलाई में दो का एक करते जाएंगे और जाली बनाएंगे और यह जाली यह पूरी सलाई हमने complete कर ली और जाली बन करके माय तयार हो गई आप हम 38 रोपे आगए इस सलाई को इनको हमें पूरा सीधा सीधा बुनना है और देखिए इस तरह से बुनेंगे और इसको हमें यहां से लेना है जिससे हमारी जाली बन जाए यह देखिए इस तरह से हम सीधा सीधा इसको बुनेंगे इस तरह से जाली को हमें इस तरह से बुनना है और इस तरह से हम इस सलाई पूरी पूरी रोप complete करेंगे हमारी जाली बन करके यह तयार हो गई है अब हम आ गए है थैटी नाइंथ रो पर अब हमें यह सलाई को सीधा सीधा बुनना है और दस सलाईया हम इसी तरह से सीधी सीधी बुनेंगे और पांच रो बना करके तयार करेंगे हमें सीधा सीधा बुनना है इसको देखिए इस तर यह हमारी पांच रो और दस लागिया बंद करके यह तैयार हुए अब हम सीधी तरफ हैं और हमें सभी फंदे बंद करते जाएंगे और सभी फंदों को बंद करते जाएंगे इस तरह से इस तरह से हमने लिया, एक फंदा फिर रिसीव पर करके, दो का एक, दो का एक हमको करना, और सभी फंदे हम बंद करेंगे, देखिया हमारे सबी फंदी हमने बंद कर दिए अब एक फंदा हमारा बचा है इस फंद话 को हमें इस तरह से यह हमारी उन है इसके अंदर से ले जाएंगे और इसको हम टाइट कर देंगे और यहाँ पर हमारे यह बंद हो गया और थोड़ी ऊंद हमको बचानी है सिलाई करने के लिए यहां से हम उनको कट कर देंगे हम इसकी सिलाई करेंगे इसको हम इस तरह से पकड़ेंगे और इस तरह से यहां से यहां तक और यहां से हमको यहां तक इसकी सिलाई करनी है दिखे किनारे से लेते हुँ चलेंगे यहां पक्का कर लेंगे किनारे फिर हमको इस तरह से इसकी सिलाई करने है देखिए मिसिल कर तयार कर लिया है अब इसको हम सीधा करेंगे और यहां पर डोली डालेंगे डोली डाल करके कम्प्लीट करेंगे इसको यहां से हमको इस तरह से इसमें डोली डालनी है देखिए हमने डोली डाल करके इसको तयार कर लिया इसको हमने साइड में डोली डाली है एक साइड में इधा डोली डाली और एक में हमने इधा डाली यह हमारा तयार हो गया है हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब और करिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में नमस्वार